हेलो फ्रेंड्स, आज की हमारी हेल्थ टॉक का विषय है कि हमारे ब्रेन और हमारी स्पाइनल कॉर्ड के बाहर जो नर्व्स रहती हैं, उनमें अक्सर आपने सुना भी होगा कि वीकनेस आ गई या फिर उनमें बहुत numbness आ जाती है या पेन की प्रॉब्लम होती है, जिसकी वजह से जो है आपके हाथ और जो है आपके feet में आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत है महसूस होने लगती है, क्योंकि जब आपके हैंड्स और feet में बहुत सूनापन और पेन रहेगा तो आप अपना नॉर्मल डेली रूटीन फॉलो करने में बहुत दिक्कत महसूस करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज हम इसी प्रॉब्लम के बारे में बात करने वाले हैं और इस प्रॉब्लम को जो है Peripheral Neuropathy के नाम से जाना जाता है। आ, सिर्फ हमारे हाथों और पैरों को ही नहीं, ये जो प्रॉब्लम है हमारे बॉडी के दूसरे फंक्शंस जैसे कि डाइजेशन, यूरिनेशन या फिर सर्कुलेशन को भी अफेक्ट करता है। तो मेनली जो हमारा Peripheral Nervous System है वो जो है हमारे ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड से इंफॉर्मेशन लेकर के बाकी बॉडी को भेजता है और उसी के अकॉर्डिंग हमारे बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स जो हैं फंक्शन करते हैं। तो जो पेरिफेरल नर्व्स हैं वो sensory information central nervous system को इसमें भेजता है और जो है अकॉर्डिंगली जो है जैसा कि मैंने कहा कि हमारी बॉडी काम करती है। तो ये जो है फंक्शन किस प्रकार के होते हैं ये भी हमें सबसे पहले समझना ज़रूरी है। तो Peripheral Nervous System में हर एक नर्व का अपना फंक्शन होता है, इसलिए इसके सिम्टम्स भी जो हैं इसी बात पर डिपेंड करते हैं कि हमारी कौन सी नर्व अफेक्ट हुई है। तो अगर हम इन नर्व्स की क्लासिफिकेशन की बात करें तो उसमें सबसे पहले आते हैं सेंसरी नर्व्स, जो कि रिसीव करते हैं सेंसेशन जैसे कि टेम्परेचर, पेन, कोई भी वाइब्रेशन या टच हमारे स्किन से जो आता है। इसके बाद दूसरी नर्व्स रहती हैं मोटर नर्व्स, जो हमारे मसल मूवमेंट को कंट्रोल करती हैं, और तीसरी रहती हैं ऑटोनॉमिक नर्व्स, जो हमारे ब्लड प्रेशर, हमारा पर्सपिरेशन मतलब स्वेटिंग, हमारी हार्ट रेट, हमारी डाइजेशन, हमारे ब्लैडर के फंक्शंस को कंट्रोल करने का काम करती हैं। इसके बाद जो है अगर आप सिम्टम्स की बात करते हैं तो Peripheral Nervous System में जब भी कोई प्रॉब्लम होगी, इस प्रकार की न्यूरोपैथी की दिक्कत जब देखने में आती है तो उसमें जो सिम्टम्स अपीयर होते हैं उसमें सबसे पहले आता है कि आपके हाथों और पैरों में बहुत ज़्यादा सूनापन आपको फील होगा, बहुत प्रिकिंग या बहुत जो है tingling सी सेंसेशन आपको जो है महसूस होती है, जो धीरे-धीरे जिसकी इंटेंसिटी बढ़ती चले जाती है। या फिर जो है कभी-कभी आपको जो है इसमें बहुत शार्प और बहुत थ्रॉबिंग पेन जो है इसमें महसूस होती है, आपको अपने हाथ पाँव में बहुत जलन भी महसूस हो सकती है।
आपको टच करने पर जो है बहुत ज़्यादा सेंसिटिविटी फील होती है। तो इसमें जो है जैसे कि सिम्टम की हम बात कर रहे हैं तो या तो आपको बहुत जो है ऐसा फील होगा कि आपके हाथ और पैरों में बिल्कुल कुछ पता ही नहीं चल रहा है, या फिर इसका उल्टा भी हो सकता है कि आपको जो है बहुत प्रिकिंग सी पेन रहती है कि हर समय आपको ऐसा लगता है कि आपके हाथों में कुछ चल रहा है। तो इन सारी एक्टिविटीज़ में दर्द होना आपको फील हो सकता है, या फिर उसमें जो है आपको ऐसा भी फील होता है कि आप अपने जो हाथ पाँव पे जब वेट डालने की कोशिश करते हैं तो वो आपको जो है बहुत नम लगते हैं। तो या फिर जैसे कि जो है आपके जो पैर हैं वो ब्लैंकेट के अंदर हैं क्योंकि आपको उसमें बहुत ज़्यादा चुनचुनाहट सी महसूस होएगी। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स बहुत कोऑर्डिनेशन की कमी होती है, क्योंकि सूनापन है तो आपका हाथ पाँव का कोऑर्डिनेशन इसमें सही से नहीं बना रहेगा, आपके मसल्स बहुत वीक फील होंगे और इसमें जो है आपको जो है ग्लव्स या सॉक्स हर समय पहने हुए हैं आप जैसे वैसा फील होता रहता है। इसके अलावा जो है इसमें आपकी मोटर नर्व्स अगर इन्वॉल्व हो जाती हैं तो वहाँ पर आपको पैरालाइज होना इस तरीके के सिम्टम जो है इसमें दिखाई देते हैं। तो और अगर इसमें Peripheral nervous system के साथ में आपका ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम भी इन्वॉल्व है तो उसमें कुछ और सिम्टम इसमें देखने में आते हैं, जैसे कि आपको जो है हीट टॉलरेट नहीं होती है, स्वेटिंग या तो बहुत ज़्यादा होगी या बिल्कुल नहीं होगी। आपको जो है अपने बोल या जो ब्लैडर मूवमेंट रहती हैं, मतलब टॉयलेट और बाथरूम का प्रेशर जो है इसमें आपको जो है सही से फील नहीं होगा और जो है बीपी ड्रॉप होने की वजह से इसमें बहुत ज़्यादा जो है डिजीनेस या फिर चक्कर जैसा सा आपको हर समय महसूस होता रहेगा। और अगर हम Peripheral Neuropathy के कॉजेज़ की बात करें, क्योंकि सिम्टम्स के साथ एक, हर एक समस्या का कारण भी आपको मालूम होना चाहिए, तो अगर हम इसके कॉज की बात करें तो इसका एक सबसे बड़ा कारण जो देखने में आता है वो रहता है जो टाइप टू जो टाइप का डायबिटीज़ है, जिनको बहुत लंबे समय तक डायबिटीज़ की प्रॉब्लम चल रही है तो उनके हाथ पाँव में धीरे धीरे इस प्रकार की सेंसेशन जो है आने लगती है। और जो है या फिर बहुत लोग जो बहुत ज़्यादा अल्कोहल का इस्तेमाल करते हैं उनके नर्व्स में भी इस तरीके की दिक्कत आ जाती है। आ, ये तो डिज़ीज़ की बात हुई। इसके अलावा कुछ डेफिशिएंसीज़ हैं जिनके कारण से भी ये न्यूरोपैथी देखी जाती है। उसमें है मेनली कॉपर का deficiency, vitamin E, vitamin B one, vitamin B six, vitamin B twelve, folic acid की कमी के कारण से ये दिक्कत देखने में आती है। और इसके साथ ही जो है इसमें एक और प्रॉब्लम है कि जब आपके बॉडी में, ये तो डेफिशिएंसी की बात हुई, अगर बी सिक्स जो है ज़्यादा हो जाता है तभी भी न्यूरोपैथी जो है की सिम्टम्स आपको ज़रूर आपकी बॉडी में देखने को मिलेंगे। इसके अलावा कुछ डिज़ीज़ की हम इसमें बात कर सकते हैं, कुछ ऑटो इम्यून डिज़ीज़ भी न्यूरोपैथी का कारण बनती हैं, जैसे कि किसी को अगर रूमेटॉइड आर्थराइटिस है, सिजोग्रेन सिंड्रोम है या फिर ल्यूपस की प्रॉब्लम है तो उनकी वजह से भी ऐसा होता है। इसके अलावा कुछ मेडिसिन जो ख़ास तौर से ट्यूमर के ट्रीटमेंट के लिए प्रयोग की जाती हैं या किसी ट्रॉमा या सर्जरी में इन्फेक्शन को ट्रीट करने के लिए दी जाती हैं, उनके कारण से भी न्यूरोपैथी की प्रॉब्लम हो सकती है। और इसके अलावा अगर जो है लेप्रेसी के का, के कारण से भी जो है हमारा Peripheral nervous system जो है इसमें डैमेज हो सकता है। तो ये कुछ कारण हैं जिनकी वजह से जो है आपके हाथ पाँव में इस प्रकार की numbness या पेन या जो है जिसको हम वीकनेस कह सकते हैं वो आपको फील होगी। और जो जो है ये तो सिम्टम्स की बात हुई। इसके अलावा अगर हम कॉम्प्लिकेशन देखें कि इसमें क्या होता है तो जैसे कि आप सिम्टम्स से ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपको क्योंकि numbness है तो आपको जो है अगर कोई चोट लग जाए या कोई बर्न हो जाए तो आपको वो महसूस ही नहीं होगा, तो आप ज़्यादा प्रोन हो जाते हैं किसी भी प्रकार की स्किन इंजरीज़ के लिए, क्योंकि आप टेम्परेचर फील नहीं कर पा रहे हैं। इसके अलावा फ्रेंड जो है इन्फेक्शन प्रोन आप इसमें हो जाएंगे क्योंकि सेंसेशन लॉस के कारण आपको अननोइंगली कोई भी चोट लग सकती है, ख़ास तौर से अगर आप जो हैं डायबिटिक हैं। और एक और कॉम्प्लिकेशन जो इसकी वजह से हो जाती है वो है कि आपकी बॉडी का बैलेंस सही नहीं होने के कारण से आप जो हैं बार-बार गिर सकते हैं और जो है ये गिरने की वजह से आपको किसी भी प्रकार की चोट का सामना करना पड़ सकता है। तो ये कुछ जो है कॉम्प्लिकेशन हुई। और अगर हम इसमें कुछ Ayurvedic ट्रीटमेंट की अगर हम बात करते हैं तो एक तो आपने जो है इसमें सबसे पहले जो काम आप कर सकते हैं वो है आपकी बॉडी को वार्म या फिर कोल्ड पैक्स के साथ में उसमें उसकी सेंसेशन लाने की कोशिश इसमें की जाती है। दूसरा इसमें एक्यूपंचर थेरेपी जो है बहुत ही इफ़ेक्टिव काम करती है, आप एक्यूपंचर थेरेपी थेरेपी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके अलावा कुछ Ayurvedic मेडिसिन है जो स्पेशली आपके नर्वस सिस्टम पे एक्ट करती हैं, तो उसके में अगर हम कुछ दवाइयों के नाम लें तो आप इसमें त्रयोदशांग गूगल का इस्तेमाल कर सकते हैं। चंद्र प्रभावटी इसमें बहुत अच्छा काम करती है। एकांगवीर रस, स्वर्णमाक्षिक, व्रतवात चिंतामणि रस, रसराज रस, ये कुछ औषधियाँ हैं जो स्पेशली आपके नर्वस सिस्टम पे काम करेंगी और जो है उसकी सेंसेशन को वापस लाने के लिए जो है काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकती हैं। तो आप इस प्रकार से जो है अपने Peripheral Neuropathy की प्रॉब्लम के लिए जो है आयुर्वेद की हेल्प ले सकते हैं। और जो है इसके साथ फ्रेंड्स ये तो ट्रीटमेंट पार्ट हुआ। अगर जो है आप किसी बीमारी से बचना चाहते हैं तो आपको प्रिवेंशन का भी उतना ही ध्यान रखना चाहिए। तो न्यूरोपैथी को प्रिवेंट करने के लिए आपको जो है कुछ चीज़ों का भी ध्यान रख सकते हैं कि ये प्रॉब्लम आपको हो ही नहीं। तो इसमें स्पेशली आपको अपना डाइट पे ध्यान देना है, ख़ास तौर से विटामिन बी ट्वेल्व से रिच जो फूड है वो आपको इसमें लेना चाहिए। उसके बाद जो है आपको अपना अच्छा हेल्दी वेट मेंटेन करना है, अपने आप को फिज़िकल एक्टिव रखना इसमें बहुत इम्पोर्टेंट रहता है। और जो है अगर आपको ये प्रॉब्लम हो ही गई है तो आपको सेफ्टी इक्विपमेंट ज़रूर पहनना चाहिए ताकि आप किसी भी प्रकार के चोट लगने से खुद को बचा पाएँ। और जो है क्योंकि ज़्यादा अल्कोहल का इस्तेमाल करना भी न्यूरोपैथी का कारण होता है तो आपको ज़्यादा अल्कोहल अवॉइड करना चाहिए। इसके अलावा जो आपकी क्रॉनिक कंडीशंस हैं जिनकी वजह से ये प्रॉब्लम हो जाती है, ख़ास तौर से डायबिटीज़, तो उसको आपको अपने डायबिटीज़ को कंट्रोल अगर आप रखेंगे तो आप ये न्यूरोपैथी की प्रॉब्लम से बच पाएंगे। तो फ्रेंड्स उम्मीद है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी, क्योंकि न्यूरोपैथी जो है अपने आप में एक बहुत बड़ी समस्या है, क्योंकि इसकी वजह से आप एक छोटी सी प्रॉब्लम भी जो है कब बड़ी दुर्घटना का कारण बन जाए तो पता नहीं चलता है। तो आप ज़रूर ये टिप्स को फॉलो करिए और जो है इन सिम्टम्स को पहचान कर आपने प्रॉब्लम को रिकॉग्नाइज़ कर सकते हैं और एज़ सून एज़ आप उसके ट्रीटमेंट के लिए जाइए। तो ज़रूर आप ये प्लीज़ फॉलो करें। उम्मीद है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। जानकारी पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब कर दें। Thank you so much friends for watching. Stay healthy, live well.